नमस्ते, मैं हूं डॉक्टर विशाल पुरोहित और आपका कल्पना एस्थेटिक्स के health information series में स्वागत है। मेरी प्रैक्टिस में लगभग हर पेशेंट मुझसे एक सवाल ज़रूर पूछता है कि स्ट्रिप टेक्निक और एफ टेक्निक में से बेहतर कौन सा है और उनके लिए बेस्ट क्या है। तो मैंने सोचा क्यों ना इस पर एक video भी बना देते हैं। जैसा कि मैंने पहले भी कहा है, इंटरनेट पर बहुत सारे आर्टिकल्स हैं दोनों ही टेक्निक्स के बारे में और बहुत सारे भ्रम भी हैं। जो सिर्फ एक टेक्निक करता है वो अपनी टेक्निक को बेस्ट बताता है, लेकिन ऐसा नहीं है। इस video में मैंने दोनों ही टेक्निक्स के फ़ायदे और नुकसान कंपेयर करे हैं। मेरा मकसद किसी एक टेक्निक को बेहतर या बेकार बताना नहीं है। दोनों टेक्निक्स बहुत अच्छे हैं, लेकिन इनकी जगह अलग-अलग है। वैसे तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपने हमारे हेयर ट्रांसप्लांट, हेयर लॉस और हेयर ट्रांसप्लांट की दोनों टेक्निक्स पर बने videos देख लिए होंगे। अगर नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक से वो video ज़रूर देखिए, और न देखना चाहें तो मैं एक छोटा सा इंट्रोडक्शन हेयर ट्रांसप्लांट पर दे देता हूँ। हेयर ट्रांसप्लांट एक ऐसी सर्जिकल प्रणाली है जिसमें हम एक भाग से बाल निकालकर शरीर के दूसरे भाग पर लगा सकते हैं। हेयर ट्रांसप्लांट गंजापन दूर करने के काम आती है, साथ ही साथ आईब्रोज, दाढ़ी और मूंछों को भी ठीक करने के काम आती है। ये एक सरल और सुरक्षित टेक्निक है जो कि शानदार रिजल्ट्स देती है। हेयर ट्रांसप्लांट को तीन चरणों में बांटा जाता है। पहले चरण में परमानेंट बाल सर के पीछे वाले भाग से निकाले जाते हैं। दूसरे चरण में जहां बाल लगाने हैं वहां सूक्ष्म छेद बनाए जाते हैं और तीसरे चरण में इन छेदों में छोटे-छोटे बालों को प्रत्यारोपित कर दिया जाता है। दोनों ही तकनीकों में दूसरा और तीसरा चरण लगभग समान है, फर्क बस बाल निकालने के तरीके का है। मैं स्ट्रिप टेक्निक और एफ यू टेक्निक को यहाँ बहुत विस्तार से नहीं समझाना चाहता। इसके लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक को क्लिक करके इस पर बने videos देखिए। मैं यहाँ बस काम काम के अंदर बताना चाहता हूँ। स्ट्रिप टेक्निक में एक सेंटीमीटर चौड़ी बालों की एक पट्टी सर के पीछे वाले भाग से ली जाती है। इस पट्टी में त्वचा के साथ बाल और बालों की जड़ें भी होती हैं। फिर इस पट्टी को माइक्रोस्कोप के नीचे रखकर इसमें से छोटे-छोटे बालों के गुच्छे निकाले जाते हैं, जिन्हें बाद में प्रत्यारोपित कर दिया जाता है। वहीं एफ यू ई टेक्निक में मशीन द्वारा एक-एक करके बालों के गुच्छों को सर के पीछे वाले भाग से निकाला जाता है। मशीन पर एक खाली गोल धार वाला हिस्सा होता है जिसे हम कहते हैं एफ यू ई पंच। मशीन इस एफ यू ई पंच को गोल घुमाती है और हम तकनीक से बालों के गुच्छे के इर्द-गिर्द त्वचा का गोलाकार काट देते हैं और फिर एक बारीक पकड़ से इन बालों को सीधा ही निकाल लेते हैं। वैसे मैंने कुछ ही वाक्यों में दोनों प्रक्रियाओं को बहुत सरल करके समझा दिया। दोनों इतने सरल नहीं हैं और इसमें भी बड़ी कलाकारी है।
अब आते हैं काम की बात पर कि दोनों में फ़र्क क्या है। मैं आपको वो काम के फ़र्क बताऊंगा जो आपको ये निर्णय लेने में मदद कर सकें कि आपके लिए बेहतर क्या रहेगा। सबसे पहले डोनर एरिया और हीलिंग के बाद बनने वाले स्कार की बात करते हैं। स्ट्रिप तकनीक में त्वचा की पट्टी निकालने के बाद ऊपर और नीचे की त्वचा को पास लाकर प्लास्टिक सर्जरी की एक स्पेशल टेक्निक ट्राइकोफाइटिक क्लोजर द्वारा टांके लगाए जाते हैं। इसका फ़ायदा ये है कि एक बारीक पतला निशान बनता है जिसमें से बाल भी निकलते हैं। पूरी तरह हीलिंग हो जाने के बाद अगर आप उसमें हाथ फिराओगे तो निशान का पता नहीं पड़ेगा। अब क्योंकि टांके लगाए गए हैं तो 10 दिन बाद टांके खुलवाने भी पड़ेंगे। वहीं एफ तकनीक में टांके लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। हम ऐसे ही मशीन से छोटे-छोटे बारीक छेद बनाकर बालों के गुच्छों को निकाल लेते हैं और इस कारण हीलिंग के बाद छोटे-छोटे दाने जैसे निशान बनते हैं। निशान दोनों में ही बनते हैं और निशान दोनों में ही छुपे होते हैं। इंटरनेट पर कई जगह मैंने पढ़ा है कि स्ट्रिप टेक्निक के बाद बनने वाला निशान हमेशा बारीक और अच्छा बने ये ज़रूरी नहीं है, और हो सकता है कि किसी सर्जरी के बाद ढंग से हील भी ना हो, खुल जाए, इसमें इन्फेक्शन हो जाए। यूँ तो संभावनाओं की सूची अनगिनत है। अब आपकी रसोई में रखा चाकू फल सब्जियां काटने के काम आता है। कोई बच्चा अगर इसे इस्तेमाल कर ले तो चोट लग सकती है, और कोई बुरे मन का व्यक्ति इसे इस्तेमाल कर ले तो और भी बहुत नुकसान पहुंचा सकता है। इसके लिए मैं बस यही कहूँगा कि भले ही स्ट्रिप टेक्निक हो या एफ यू ई टेक्निक हो, हेयर ट्रांसप्लांट एक प्रॉपरली ट्रेन्ड प्लास्टिक सर्जन या डर्मेटोलॉजिस्ट से ही करवाना चाहिए। वही एक सर्जरी अगर पांच अलग-अलग लोगों में की जाए तो अलग-अलग रिजल्ट आएंगे। किसी के बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा, किसी के कम अच्छा रिजल्ट आएगा। कुछ लोगों में हीलिंग के बाद निशान चौड़े हो जाने की प्रवृत्ति होती है, मगर ये पहले से बता पाना बहुत मुश्किल है। ऐसे व्यक्ति में अगर स्ट्रिप टेक्निक से बाल निकाले जाएं तो बाद में बनने वाला निशान बारीक और पतला नहीं बनेगा, उसकी बजाय चौड़ा बनेगा। और अगर एफ यू हेयर ट्रांसप्लांट किया जाए तो बाद में छोटे-छोटे दाने जैसे निशान बनने की जगह थोड़े बड़े गोल निशान बनेंगे। एफ यू तकनीक में त्वचा नहीं निकाली जाती, इसीलिए निशान अगर बड़े बने तो वो बालों के बीच में से दिखाई भी दे सकते हैं। एक और बात है, एफ यू टेक्निक में अगर बाल निकालने वाले ने यानी हेयर ट्रांसप्लांट टेक्नीशियन या डॉक्टर ने बहुत सारे बाल निकाल लिए हैं तो बचे हुए बालों के गुच्छों के बीच की दूरी बढ़ जाएगी और तीसरे आदमी की आंखों को तुरंत पता पड़ जाएगा। अब दर्द की बात करते हैं। आप जिस भी टेक्निक के बारे में पढ़ोगे वहीं लिखा होगा कि इसमें कम से कम दर्द होता है। सच्चाई ये है कि दोनों में बराबर दर्द होता है।
अब सबसे पहले तो आप ये समझो कि हर व्यक्ति की दर्द बर्दाश्त करने की क्षमता अलग-अलग होती है। जैसे कोई व्यक्ति निन्यानवे बुखार पर भी बिस्तर पकड़ लेता है और कोई व्यक्ति 103 पर भी क्रिकेट खेलने चला जाता है। दोनों ही तकनीकों में सर्जरी प्रारंभ करने से पहले सोने की सुई लगाई जाती है और किसी तरह का कोई दर्द नहीं होता। सर्जरी समाप्त होने के बाद जैसे जैसे सोने की सुई का असर खत्म होने लगता है, थोड़ा बहुत दर्द पता लगने लगता है, लेकिन हम दर्द की दवा देकर दर्द को कम कर देते हैं। आप जानते ही हैं कि दर्द की दवा दर्द को गायब तो नहीं करती, लेकिन उसे इतना कम ज़रूर कर देती है कि आप आसानी से बर्दाश्त कर पाओ। सर्जरी के तीन दिन बाद मैं अपने हर हेयर ट्रांसप्लांट के पेशेंट को क्लिनिक पर पहली बार बाल धोने के लिए बुलाता हूँ और सबसे पहला सवाल यही पूछता हूँ कि दर्द कितना हुआ। यकीन मानिए, अधिकांश लोगों ने यही कहा है कि हम तो खामखा दर्द से डर रहे थे, हमें तो बहुत पहले ही हेयर ट्रांसप्लांट करा लेना चाहिए था। अब एक और काम का फर्क समझते हैं, जिसे मैं कहता हूं बालों की अंकगणित, the mathematics of hair transplant. मैंने अपने हेयर ट्रांसप्लांट वाले वीडियो में बताया था कि किस तरह हर हेयर ट्रांसप्लांट में हमेशा बालों की तंगी रहती है। हेयर ट्रांसप्लांट में बालों की ज़रूरत इस पर निर्भर नहीं करती कि आपका गंजापन कितना है, वो इस पर निर्भर करती है कि हम एक बार में सर के पीछे वाले भाग से बिना कोई नुकसान पहुंचाए कितने बाल निकाल सकते हैं और भविष्य में होने वाले हेयर लॉस के समाधान के लिए और कितनी बार हेयर ट्रांसप्लांट प्रक्रिया दोहरा सकते हैं। वैसे हेयर ट्रांसप्लांट पर बने वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप ज़रूर देखिए, उसमें बहुत सारी काम की बातें समझ आएंगी। स्ट्रिप तकनीक में हम लगभग एक सेंटीमीटर चौड़ी एक पट्टी लेते हैं, जिसे माइक्रोस्कोप के नीचे रखकर छोटे-छोटे बालों के गुच्छों को निकालते हैं। अब क्योंकि बालों की जड़ों को माइक्रोस्कोप में देखकर बालों के गुच्छों को अलग किया जाता है, इस टेक्निक में बहुत कम नुकसान पहुंचता है। एफ यू ई टेक्निक में मशीन द्वारा बालों की दिशा में छेद बनाकर एक बारीक पकड़ से बाल के गुच्छे को निकालने का प्रयास किया जाता है। अब अगर मशीन चलाते समय दो या तीन डिग्री एंगल गलत हो जाए तो बाल की जड़ कट जाएगी और हमें ट्रांसप्लांट के लिए बाल नहीं मिलेगा। दूसरी बात, क्योंकि हम त्वचा नहीं हटा रहे, केवल बालों के गुच्छों को निकाल रहे हैं, हम एक साथ पास-पास के दो गुच्छे नहीं ले सकते। एक गुच्छा निकालकर पीछे दो छोड़ने पड़ेंगे, यानी एक स्ट्रिप बराबर हिस्से में एफ यू ई करें तो केवल एक तिहाई बाल ही प्राप्त हो पाएंगे और स्ट्रिप के बराबर बाल निकालने के लिए उससे तीन गुना बड़े इलाके में एफ यू ई करनी पड़ेगी। मैंने आपको हेयर ट्रांसप्लांट वाले वीडियो में बताया भी था कि डोनर एरिया लगभग चार से छः सेंटीमीटर चौड़ा होता है और इसी कारण से पर्याप्त मात्रा में बालों के गुच्छों को प्राप्त करने के लिए एफ यू ई टेक्निक में अक्सर पूरे डोनर एरिया को एक बार में इस्तेमाल कर लेना पड़ता है।
वहीं स्ट्रिप टेक्निक में हम बाकी के डोनर एरिया को छोड़ देते हैं, जिसे भविष्य में इस्तेमाल किया जा सकता है। एफ तकनीक का एक खास फ़ायदा है, उसे ऐसी जगह में किया जा सकता है जहां पर हम सामान्यतः चीरा लगाना नहीं चाहते। किसी भी कारण से अगर किसी के सर के पीछे वाले भाग में बाल उचित मात्रा में नहीं हो और फिर भी हम बालों की घनिष्ठता बढ़ाना चाहते हो तो हम दाढ़ी के बाल भी ले सकते हैं या शरीर के बाल भी ले सकते हैं, जिसे हम कहेंगे बॉडी हेयर ट्रांसप्लांट। ये दोनों ही प्रक्रियाएं सिर्फ एफ यू तकनीक से संभव हैं। दाढ़ी के बालों में एफ यू के छोटे-छोटे दाने जैसे निशान छुपाना बहुत आसान है, लेकिन स्ट्रिप का लंबा निशान नहीं छुपता। एफ यू टेक्निक छोटे हेयर ट्रांसप्लांट करने के लिए बहुत अच्छा है, जैसे कि आईब्रोज को ठीक करने के लिए या मूंछों को ठीक करने के लिए, क्योंकि इसमें ज़्यादा बड़ी टीम की आवश्यकता नहीं पड़ती और न ही बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत पड़ती है। पर बड़े हेयर ट्रांसप्लांट के लिए स्ट्रिप टेक्निक ज़्यादा उचित है, क्योंकि ये अंक गणित के खेल में एफ यू तकनीक से जीत जाती है। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि इसे बार-बार दोहराया जा सकता है और इसी में मैक्सिमम हेयर मिल पाते हैं। मैं एक बार फिर कहूँगा कि अगर आपके बाल झड़ गए हैं और गंजापन हो गया है तो हेयर ट्रांसप्लांट उसका एकमात्र सरल और सुरक्षित उपाय है। तो अगर आपको गंजेपन की समस्या है तो बेझिझक हेयर ट्रांसप्लांट सर्जन की सलाह लें या हमसे मिलें।